Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar and दोस्तों आज फिर से FBDI से ही रिलेटेड एक और कंसेप्ट की बात करने वाले हैं। हम पूरी सीरीज कंप्लीट कर रहे हैं FBDI की, जिसमें सप्लायर को कैसे बनाते हैं, साइट कैसे बनाते हैं, एड्रेस कैसे बनाते हैं, साइट का असाइनमेंट कैसे करते हैं, असाइनमेंट को करने या ना करने से क्या फ़र्क पड़ता है सिस्टम पे, सारी चीज़ों की बात हम कर चुके हैं। बिल्कुल उसी सीरीज़ में उसी पैटर्न में आज बात करने वाले हैं हम सप्लायर के कॉन्टैक्ट्स को किस तरीके से हम इंपोर्ट करेंगे, कैसे, बाय यूजिंग FBDI। तो जब FBDI की बात कर रहे हैं तो सबसे पहला जो टर्म आता है FBDI के केस में वो आता है कि सबसे पहले करेक्ट FBDI कैसे डाउनलोड करेंगे। हर एक वीडियो में ज़्यादातर मैंने आपको बताया ही है कि कैसे करते हैं। बिना टाइम वेस्ट किए फास्ट वे में एक अपनी कॉन्टैक्ट की FBDI download कर लेते हैं। सिंपली चलते हैं कहाँ पर, सिंपली चलते हैं गूगल पर। गूगल पे सिंपली लिखते हैं supplier FBDI। Supplier FBDI आता है, जो भी पहला ओरेकल का डॉक खुलता है सिंपली उस पर क्लिक करना है। सिंपली जाना है सप्लायर के ऊपर, अभी ओरेकल का डॉक खुल रहा है, सिंपली जाना है कहाँ, सप्लायर मॉड्यूल पर। सप्लायर मॉड्यूल पर जाके कौन सा सप्लायर कॉन्टेक्ट्स की बात कर रहा हूँ, क्लिक कर देना है। FBDI के लिए कौन सा वाला मोड लेना होता है, XLSM वाला टेम्पलेट मुझे चूज करना होता है, तो सिंपली डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करने पे आपने देखा ये फाइल यहाँ डाउनलोड हो गई है, सिंपली इसको ओपन भी कर लेता हूँ। जब कभी भी मैं स्टैंडर्ड जो मैंने ओरेकल की साइट से FBDI download करी है वो बिल्कुल बेसिक में कुछ एक डमी डेटा के साथ डाउनलोड होती है। तो डेटा को कैसे समझना है, हर एक टेम्पलेट का अलग-अलग तरीका है, अलग-अलग सिनेरियो समझने का। यहाँ पर एक ही टेम्पलेट के अंदर दो टैब्स आए हैं, POZ कॉन्टैक्ट्स जो सप्लाई मतलब सप्लायर कॉन्टैक्ट और उसके एड्रेस का कुछ कॉन्टैक्ट समथिंग। तो इस चीज को कैसे समझे, तो इस चीज को समझाने के लिए सबसे पहले मैं लेके चलता हूं आपको सेस के फ्रंट एंड विंडो पर, जहां पर मैंने कुछ कुछ डमी सप्लायर जो मैंने बनाए हुए हैं। तो आपको कराने से पहले पहले एक लेबल की टेस्टिंग मैंने अपने टेस्ट सप्लायर नाम के सप्लायर पे की है। यहां पर आपको बेहतर समझ में आएगा कि ये जो दो टेम्पलेट दिए हुए हैं ये क्यों दिए हुए हैं। तो टेम्पलेट को समझने के लिए सिंपली कहां पर आया, कॉन्टैक्ट्स में आया। अब कॉन्टैक्ट तो मुझे यहाँ पर एक पे दिख रहा है, तो फिर यहाँ पे दो क्यों दिखाई दे रही है, दो क्यों दिखाई दे रही है, ठीक है, समझते हैं भाई इसको भी।
कॉन्टैक्ट दो जगह मेरे कॉन्टैक्ट्स होते हैं, दो जगह। कहाँ कहाँ पर? एक है सप्लायर कॉन्टैक्ट, सप्लायर लेवल पे कॉन्टैक्ट, एक होता है सप्लायर कॉन्टैक्ट विद एड्रेस, ठीक है। तो कुछ कुछ दो जगह मुझे कॉन्टैक्ट दिखने चाहिए, तो सप्लायर लेवल का कॉन्टैक्ट मुझे ऊपर ही दिखाई देता है, ये दिख रहा है। दूसरे कॉन्टैक्ट कहाँ पर है? दूसरा है एड्रेस लेवल पर, एड्रेसेस पे क्लिक करते हैं। अब एड्रेसेस पे क्लिक करता हूं तो देखता हूं यहाँ पर दो एड्रेसेस है, एक ये एड्रेस है, एक ये एड्रेस है। किसी भी एक एड्रेस पर क्लिक कर लेते हैं और एडिट मोड में करते हैं, सो दैट मुझे क्लैरिटी आए कि मेरे कॉन्टैक्ट यहाँ काम कैसे कर रहे हैं। मैंने एडिट मोड में लिया है, किसी भी दिल्ली 10091 वाली साइट पर एड्रेस पर मैं क्लिक किया, ये मेरा एड्रेस यहाँ पर लिखा हुआ है। थोड़ा स्क्रॉल डाउन करता हूँ, स्क्रॉल डाउन करने पर देखिए यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये जो कॉन्टैक्ट है, ये वाला जो कॉन्टैक्ट है, ये कॉन्टैक्ट है मेरा एड्रेस वाला कॉन्टैक्ट ये, और जो बाहर दिख रहा था, जो इस वाले विंडो से बाहर दिख रहा था सप्लाई लेवल पे, वो वाला है मेरा ये वाला टेम्पलेट। तो दोनों टेम्पलेट मुझे पकड़ में आ गए। अब दूसरी चीज समझिए, सप्लायर लेवल का जो कॉन्टैक्ट है, सप्लायर लेवल का जो कॉन्टैक्ट है, ये वाला कॉन्टैक्ट जो ये वाला टेम्पलेट है, ये टेम्पलेट मेरा बाहर जाकर के सप्लायर का कॉन्टैक्ट बनाएगा और एड्रेस वाला एड्रेस पे बनाएगा, लेकिन, लेकिन एड्रेस वाले टेम्पलेट पर दी हुई इंफॉर्मेशन, जो भी इंफॉर्मेशन मैं यहाँ पे दूंगा वो मैं यहाँ पर फ्रंट से, पहले फ्रंट से समझना जरूरी, तभी बैकएंड का भी सिनेरियो समझ में आएगा। फ्रंट से किसी भी तरीके से यहाँ पर ऐड नहीं कर सकता हूँ। ऑप्शन जरूर आ रहा है क्या, सेलेक्ट एंड ऐड, क्लिक करके देख लेते हैं कि क्या है फ्रंट से मुझे कुछ करने देता है। यहाँ पर सर्च करने के लिए बोल रहा है, सर्च में कौन सा करूं, मैंने तो अभी कोई कॉन्टैक्ट क्रिएट ही नहीं किया, कोई यहां से क्रिएट करने का नहीं दे रहा। मतलब यहां पर जो भी ये लिस्ट ऑफ वैल्यूज या नीचे जो डिटेलिंग दिख रही है, दो कॉन्टैक्ट दिख रहे हैं मेरे, क्योंकि दो मैंने ऑलरेडी बनाए हुए हैं, ठीक है। कहां पर बनाए हुए हैं, सप्लायर लेवल पे दो मैंने बनाए हुए हैं, ठीक है। ये दोनों वो दिख रहे हैं जो सप्लायर लेवल पे है, लेकिन यहां पर एड्रेस लेवल पर कहीं भी कॉन्टैक्ट क्रिएट करने का ऑप्शन नहीं आता। हाँ, यहां पे वैल्यू दिखती जरूर है मुझे, क्यों दिखती है, ये दिखती है जब आप बाहर जाओगे। कैंसिल करो, कॉन्टैक्ट्स पे जाओ, जब मैं कॉन्टैक्ट क्रिएट करता हूं तो यहां पर आता है। जब मैं आपको नया क्रिएट करके दिखाता हूं, लेट से अभी मैंने यहाँ पे मनोज सचिन दो है, एक और यहाँ पे आपको डमी बेसिस पे क्रिएट करके दिखा रहा हूं बस। लेट से मैंने दिया कोई नाम ऐसे ही समझाने के लिए, विनोद दिया, लास्ट नेम इसका कुमार दे दिया, आपको समझाने भर के लिए दे रहा हूं कुछ भी।
ये दे दिया और कोई भी नंबर यहाँ पे डाल दिया समझाने भर के लिए, ये किया। और इसको क्या करता हूँ, इसको करता हूँ save and close, save only, not close, save. जब इसको सेव करता हूं तो ये एंट्री मेरे सिस्टम पर एक सप्लायर लेवल का कॉन्टैक्ट यहां पर बना देगा। इसने क्या बोला, सप्लायर लेवल कॉन्टैक्ट बन गया। अब यहां चलते हैं, select and add, select and add, select and add पर गया और यहां पर ये पूछता है कि जो सप्लायर आपने बनाया है इसको किस साइट पे लगाना चाहते हो, तो जो सॉरी किस एड्रेस पे लगाना चाहते हो, तो जो एड्रेस लेवल का कॉन्टैक्ट है, जो एड्रेस लेवल का कॉन्टैक्ट है वो यहां पर जब आप उसको मैप करते हो तब वो जाकर के वहां पर मुझे दिखता है। ठीक है, अभी मैंने सप्लायर लेवल पे बनाया, क्लोज कर दिया इसको। सप्लायर लेवल में मुझे कितने दिख रहे हैं, सप्लायर लेवल पे मुझे तीन कॉन्टैक्ट दिख रहे हैं। एड्रेस लेवल पे ऐड करने का तरीका देखते हैं, वहां पर मैं ऐड कर पाऊंगा कि नहीं। मैंने एक नया बनाया, किसी भी एक साइट पर ले लेता हूं, हालांकि मैंने पहले एक एक साइट पर एक एक कॉन्टैक्ट लगाया था। अभी इस वाले एड्रेस पर, कौन से, इस वाले एड्रेस पर एक ऑलरेडी लगा हुआ है, एक और ऐड करते हैं, कौन सा, जो वहां क्रिएट किया है, अब यहां दिखेगा, ये वाला क्रिएट किया है, इसको मैं इसी वाले पर अप्लाई कर देता हूं। तो अब एक एड्रेस पर मेरे दो कॉन्टैक्ट हैं, एक एड्रेस पर मेरे दो कॉन्टैक्ट हैं और दूसरे वाले एड्रेस पर मेरा एक कॉन्टैक्ट है। दूसरे वाले एड्रेस को भी खोल के देख लेते हैं। तो क्या समझ में आया? समझ में मुझे यही आया कि भाई मुझे कॉन्टैक्ट अगर क्रिएट करना है तो कहाँ क्रिएट करना है, मुझे सप्लायर लेवल पे कॉन्टैक्ट क्रिएट करना है और फिर उसको जिस भी एड्रेस पे मुझे, क्योंकि मेरे एक ही सप्लायर मल्टीपल एड्रेसेस से मल्टीपल साइट से काम कर सकता है, दूसरे पर एक लगा हुआ है, तो जिस भी एड्रेस पे जो भी मुझे कॉन्टैक्ट लगाना है वो मैं इजी लगा सकता हूं। But first we have to create our contact on a supplier basis. तो यहां पर मुझे अपने कॉन्टैक्ट्स बनाने होते हैं। तो ये तो हुई फ्रंट एंड की कहानी। इसी चीज को डिफरेंट सप्लायर के थ्रू, डिफरेंट सप्लायर पे बाय यूजिंग FBDI अब हम अचीव करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि चीजों के साथ सिनेरियो को समझना बहुत जरूरी है। ये क्या है मेरी, ये है मेरी सप्लायर लेवल की, सप्लायर लेवल की टेम्पलेट और ये है मेरा एड्रेस लेवल का टेम्पलेट। तो करते हैं, कुछ नहीं है, सारी की सारी चीजें, ये कुछ कुछ डमी डेटा देता है, मैं अभी सारा हटा रहा हूं, हटा दिया। यहां पर भी सारे के सारे हटा देता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ता, हटा दिया। अब, अब बनाता हूं अपना डेटा। कैसे बनाता हूं, बैच दे देता हूं, कोई भी नंबर कुछ भी हो सकता है, बैच बैच का नंबर दे दिया लेट से मैंने आज ट्वेंटी सिक्स जैन टू टू, ठीक है। इंपोर्ट क्या है, नया बना रहा हूँ भाई, नया बनाऊंगा, क्रिएट। तो ये कौन सा वाला बना रहा हूँ, सप्लायर वाला, ये वाला। यहीं पर मैं नए अपने कैंडिडेट्स को ऐड कर सकता हूँ और इन कैंडिडेट्स को किस एड्रेस पे एलोकेट करना है वो मैं करूंगा सेकंड वाले से। तो ये क्या, सप्लायर का नाम क्या है, सप्लायर का नाम मैंने लिख के रखा हुआ है, ये सप्लायर का नाम है, ये लिया, सिंपली यहाँ पर कॉपी कर दिया। फर्स्ट नेम लेट से एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ यहाँ पर ये, लास्ट नेम लेट से ये, जॉब नहीं डालना, जो जो मुझे चाहिए मैं उतनी इंफॉर्मेशन डालूंगा। लेट से मैं लिख देता हूं अभी के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कंट्री कोड जो मैं, जो आपको लगे आपको डालना है आप डालो, जो नहीं लगता है मत डालो। ये किया, इसके बाद कुछ भी एक नंबर मैंने डाल दिया, डमी नंबर कोई भी, ठीक है। मैं इतनी इंफॉर्मेशन डाल रहा हूँ, मैं ज़्यादा डाल ही नहीं रहा। एक कॉन्टैक्ट क्रिएट कर रहा हूँ, किस पर, सप्लाई लेवल, सेम इसको किस किस अपने उस पर लगाना है, एड्रेस पर। तो एड्रेस को समझने के लिए सप्लायर को खोल लेते हैं और इसका एक एड्रेस भी ले लेते हैं, जो हमने लास्ट अपने किस में, अपने आ, लास्ट जो वीडियोस है उसमें बाय यूजिंग FBDI जो बनाया है उसमें ले लेते हैं। तो सबसे पहले सप्लायर, उसका एक एड्रेस लेके आते हैं। एड्रेस भी हम यहीं से, यही सप्लायर था, इसका एक एड्रेस उठा के लेके आते हैं। एड्रेस इज ये रहे, एड्रेस पे मेरा कॉन्टैक्ट लगा, तो एड्रेस क्या है, एड्रेस है मेरा ये वाला, कॉपी ले लिया। एड्रेस को मैं यहाँ पर एड्रेस को मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ, सो that special character कहीं से भी ना आ जाए। एड्रेस लिया, एड्रेस को जाकर के यहाँ पर क्या करना है, बैच सप्लायर देंगे, एड्रेस का नेम डाल दिया, सप्लायर का नेम फ्रंट वाली विंडो से ले आओ, ये डाल दिया। एक्शन क्या है, क्रिएट करूंगा भाई इसको भी, और बैच, बैच सेम दे दो, कोई फर्क नहीं पड़ता बैच से। ये मैंने बैच यहाँ पर सेम दे दिया। फर्स्ट नेम सेम रखो, फर्स्ट नेम सेम रखो जो आपको यहाँ एलोकेट करना है, सेकंड नेम सेम रखो जो आपको यहाँ एलोकेट करना है, और इससे ज़्यादा कोई इंफॉर्मेशन देने की यहाँ ज़रूरत नहीं है। सिंपली बता रहा हूँ, मनोज नाम का जो बंदा है उसको इस एड्रेस पर एलोकेट कर दो। इसके कॉन्टैक्ट डिटेल सप्लाई लेवल पर मैंने दी हुई है। अब इसको कर देते हैं सेव। सेव करने के बाद आते हैं फ्रंट विंडो पर। यहाँ पर जनरेट सीएसवी करने से पहले मैं बता दूं कि ये सारी टेबल्स जो भी यूज में आ रही हैं, इसके लिए मैंने एक डेटा मॉडल यहाँ पर बना के रखा हुआ है। कहाँ है वो डेटा मॉडल, मेरा ये रहा। कितनी टेबल्स है, one two three four, scroll करता हूँ फाइव सिक्स, यहाँ पर कितनी है वन टू थ्री और ये नीचे थ्री नीचे सिक्स, सिक्स की सिक्स टेबल मैंने यहाँ पर आपके लिए लगाई हुई है। अब अपने डेटा को जनरेट करते हैं। मैं करता हूँ क्या, जनरेट सीएसवी।
जनरेट सी एच वी कर रहा हूँ, नाम पूछता है, नाम दे देते हैं, क्या है, 909 दे देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको भी नाम दे देते हैं, क्या 909 दे देते हैं, सी एस वी को भी ओके कर दिया। एक और फाइल है, क्योंकि जितने टेम्पलेट होते हैं उतनी फाइलें बनती हैं, तो मेरे जिप भी बन गई है और दो सी एस वी के टेम्पलेट भी बन गए हैं। अब ये मेरे यहाँ पर रखे हुए हैं। अब चलते हैं अपनी फ्रंट एंड विंडो पर। कहाँ पर चलते हैं? जहाँ पर अपने प्रोग्राम सबमिट करता हूँ। कौन सा प्रोग्राम सबसे पहले सबमिट करूँगा? अब तो मेरे ख्याल से आपको बेहतर समझ में आ गया होगा, क्योंकि लगातार सेम सेम इसी तरीके की फाइल्स को अपलोड करना है तो load interface file for import, यहाँ पर चलते हैं, load interface file for import okay करते हैं। किस पर्पस के लिए करना है, किस पर्पस के लिए करना है? पर्पस है मेरा इंपोर्ट सप्लायर कॉन्टैक्ट्स। डालते हैं, टैब करता हूँ, कई बार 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 बताता हूँ, ये रेड हो जाता है, बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता इस बात से। ये यहाँ पर कई बार सर्च करके नहीं लेके आता है। क्या करते हैं, सर्च पे क्लिक करते हैं, अपने इसी वैल्यू को फाइंड करते हैं और सिंपली ओके करते हैं। तो कर लेते हैं ये भी, सर्च सर्च, वैल्यू नीचे आ गई, क्लिक किया, ओके किया, और अपनी फाइल, फाइल कौन सी है जो मैंने अभी बनाई 909 वाली, और वो भी जिप, जिप वाली फाइल, ये मैंने उठाई, ओके कर दी, ओके कर दी और सिंपली सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद मेरा प्रोग्राम यहाँ पर मुझे दिखाई देने लगेगा। ओके करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, पहला प्रोग्राम आ गया जो मैंने लॉन्च किया था। ये मेरे पैरेलली कितने प्रोग्राम और फायर करेगा, ये पैरेलली दो प्रोग्राम, तीन प्रोग्राम ये पैरेलली फायर करता है। पहले लोड interface फाइल इंपोर्ट, फिर फाइल को ट्रांसफर करता है, और फिर interface में बाय यूजिंग कंट्रोल फाइल्स। कौन सी कंट्रोल फाइल्स? ये वाली कंट्रोल फाइल्स जो यहाँ पे हैं। जितने शीट्स होंगी उतनी कंट्रोल फाइल्स होंगी। इन कंट्रोल फाइल्स को यूज करके ये मेरा डेटा interface तक अपलोड कर देता है। डेटा को देख भी लेते हैं। इंटर जितनी जितनी फाइल उतने ही लोड interface फाइल इंपोर्ट, जितनी फाइल उतने ही ट्रांसफर। क्लियर है? ये इसने interface तक सक्सीड है सब। और आप चलते हैं कहाँ पर, interface में अपने डेटा को देखने। यहाँ पर आ गए। अभी देखिए दो दो रोज दिखाई दे रही है सही। मैं रिफ्रेश करता हूँ, व्यू करता हूँ डेटा को, सारी टेबल्स का डेटा यहाँ पर मुझे दिख जाना चाहिए। एक ये है, दूसरा ये है। अब क्या करते हैं, अपना इंपोर्ट प्रोग्राम चलाते हैं। कौन सा इंपोर्ट प्रोग्राम मुझे क्लियर है, ये वाला इंपोर्ट, इंपोर्ट सप्लायर कॉन्टैक्ट्स, यही इंपोर्ट है। यही वाला प्रोग्राम ऑटोमेटिकली interface से इन चीज़ों को फ्लश आउट कर देगा। ये डाला, टैब किया, ओ, ओके किया। ओके करने के बाद पूछता है कौन से स्टेटस वाले उठाने हैं, इंपोर्ट ऑप्शन न्यू, न्यू वाले उठाने। बैच भी हम डाल देते हैं, सेफर साइड बैच भी हम डाल देते हैं, हालांकि बैच मैंडेटरी नहीं है बट फिर भी डाल देते हैं, ओके करते हैं। सो फाइनली यहाँ पर दोस्तों हमारा इंपोर्ट सप्लायर कॉन्टैक्ट जो है वो यहाँ पर सक्सीड हो गया है। सक्सीड के साथ में ये भी देख लेते हैं कि भैया इसने लॉग में क्या दिखाया है। मोर पे जाते हैं, पीडीएफ, जो ये पीडीएफ है इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली इसको खोलते हैं, क्लियरली बताएगा क्या, supplier contact imported one, supplier contact address imported one, और वो भी सक्सेसफुली। क्लिक करते हैं, क्या डिटेलिंग इसने इंपोर्ट करी है वो भी सिंपली इसने यहाँ पे बता दिया। अब बारी आती है इसको फ्रंट एंड पर चेक करने की। तो फ्रंट एंड पर चेक कर लेते हैं कि जो बोला है वो हो भी गया है कि नहीं हो गया। यहाँ पर अपने उसी सप्लायर को खोल लेते हैं। सप्लायर ऐप 99 को यहाँ पर खोला। सिंपली ओपन करने के बाद कॉन्टैक्ट पर देखते हैं, कॉन्टैक्ट पर सप्लायर लेवल पर कुछ आ गया। यस, मेरा बिल्कुल सप्लायर कॉन्टैक्ट लेवल पर आ गया। इसको ओपन करके देखते हैं। यही डिटेलिंग दी थी हमने, मनोज कुमार इतना ही दिया था, कुछ कुछ ये अपना फ़ोन नंबर समथिंग दिया था, बिल्कुल परफेक्ट आ गया। किस एड्रेस पर इसको एलोकेट किया है वो एड्रेस की डिटेलिंग देखिए यहाँ पर भी आ गई। अब इस एड्रेस पे किया है तो बट ऑब्वियस है जब इस एड्रेस पर जाऊंगा तो मुझे ये कॉन्टैक्ट वहां पर दिखना चाहिए। चलिए एड्रेस वाली चीज़ को भी वेरीफाई कर लेते हैं। सिंपली एड्रेसेस पे जाते हैं, यहाँ पर बाय डिफॉल्ट एक ही एड्रेस है तो कोई परेशानी नहीं है। इस पर क्लिक करते हैं, इस पर नीचे यहाँ पर कहाँ पर कॉन्टैक्ट्स में आपको इजीली दिखाई देगा कि देखिए मनोज कुमार नाम का एक कॉन्टैक्ट यहाँ पर सिंपली ऐड हो गया। तो दोस्तों होपफुली किस तरीके से कॉन्टैक्ट यहाँ पर क्रिएट करते हैं, कैसे नहीं करते हैं, ये इजीली मुझे यहाँ पर अंडरस्टैंड हो गया होगा। आपको कॉन्टैक्ट कैसे बनाना है, साइट कैसे बनानी है, FBDI को कैसे यूज़ करना है, कौन से प्रोग्राम रन करने हैं, सारी चीज़ें बेहतर तरीके से समझ में आ गई होंगी। तो दोस्तों इसी तरीके से अपने भाई के साथ जुड़े रहिए, नई नई चीज़ें सीखते रहिए, अपना सपोर्ट इसी तरीके से मेरे साथ बनाए रखें। और हाँ दोस्तों, मुझे मैसेज करना, मुझे सपोर्ट करना और अपने सजेशंस और अपनी रिक्वायरमेंट देना बिल्कुल बंद मत कीजिएगा। अपने भाई को मोटिवेट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सो that आपके पास इस तरीके से हिंदी में प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल की इंफॉर्मेशन के साथ बिल्कुल बेसिक से हर चीज़ आपको मिलती रहे टाइमली। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.